किसी जंगल के एक घने वृक्ष की शाखाओं पर चिड़ा-चिड़ी का एक जोड़ा रहता था। वे दोनों अपने घोंसले में बड़े सुख से रहते थे। सर्दियों का मौसम था। ठंडी ठंडी हवा चलने लगी और साथ में बूंदाबांदी भी शुरू हो गई। उस समय एक बंदर बर्फीली हवा और बरसात से ठिठुरता हुआ उस वृक्ष की शाखा पर आ बैठा। जाड़े के कारण उसके दांत कटकटा रहे थे। उसे देखकर चिड़िया ने कहा, अरे तुम कौन हो? देखने में तो तुम्हारा चेहरा आदमियों सा है, हाथ पैर भी है तुम्हारे, फिर भी तुम यहाँ बैठे हो, घर बनाकर क्यों नहीं रहते? बंदर बोला, अरे तुमसे चुप नहीं रहा जाता, तू अपना काम कर, मेरा उपहास क्यों करती है? चिड़िया फिर भी कुछ ना कुछ बोलती गई। वह चिढ़ गया और गुस्से में आकर उसने चिड़िया के उस घोंसले को तोड़फोड़ डाला जिसमें चिड़ा चिड़ी सुख से रहते थे। सीख, हर किसी को उपदेश नहीं देना चाहिए। बुद्धिमान को दी हुई शिक्षा का ही परिणाम होता है, मूर्ख को दी हुई शिक्षा का परिणाम कई बार उल्टा निकल आता है।